अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे और अपनी अपनी फैमिलीज़ के साथ बेहद खुश होंगे। जी तो आज की जो रेसिपी है इसमें हम बनाएंगे Afghani chicken gravy के साथ। बहुत ही आ, सिंपल सी रेसिपी है और नहायत ही मुनासिब से अज्जा का इस्तेमाल करते हुए ये बनाएंगे। आप इसे बहुत क्विकली बना सकते हैं और सभी अज्जा वही हैं जो नॉर्मली हर घर में अवेलेबल होते हैं। जी तो बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। जी तो सबसे पहले कढ़ाई ली है, इसमें हम घी का इस्तेमाल कर रहे हैं। घी को यूज़ कर रही हूँ मैं। तो आप जो है वो ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन घी का इस्तेमाल करें। घी के यूज़ से बहुत ही ज़बरदस्त सा फ्लेवर आता है। अच्छा जी तो ये घी को मेल्ट होने देंगे। अच्छा, अब इसमें नेक्स्ट जो है वो मैंने Chicken ऐड कर दिया है। Chicken के पीसेस ऐड कर रही हूँ। आप Chicken जो है वो अपनी मर्ज़ी से यूज़ कर सकते हैं। अगर आप बिना हड्डी के इस्तेमाल करना चाहते हैं, बोनलेस करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, और अगर आप हड्डी के साथ यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे विद बोन्स, मतलब हड्डियों के साथ जो है Chicken, उसका इस्तेमाल कर रही हूँ। तो ये चेक कर सकते हैं, तकरीबन वन के जी Chicken है। और इसे क्या कर लेंगे, फ्राई करेंगे हम तकरीबन दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। तो ये आप चेक कर सकते हैं, इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब आपने क्या करना है, इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। लाइट सा गोल्डन कलर आने तक आपने क्या करना है, इसे फ्राई करना है। तो ये फ्राई कर लो, उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं क्या करना है। जी तो Chicken जो है फ्राई हो चुका है, ये आप चेक कर सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त सा कलर आया है। इस टाइम पे यहाँ पे अभी मैंने ginger and garlic paste add किया है, तो ये आप ऐड कर लें। बहुत मज़े का फ्लेवर आता है जिंजर और गार्लिक पेस्ट का, इसका अपना फ्लेवर होता है। और आपने क्या करना है, इसे ऐड करने के बाद तकरीबन पाँच मिनट के लिए मज़ीद इसे कुक करना है। तो पाँच मिनट कुक कर लें, उसके बाद नेक्स्ट चेक करते हैं क्या करना है। जी तो तकरीबन पाँच मिनट कुक कर लिया हमने। अब इसमें नेक्स्ट जो है वो टमाटर का पेस्ट ऐड करेंगे। नॉर्मली मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और उनमें थोड़ा सा पानी ऐड करके और उनका पेस्ट बना लिया है। अच्छा जी, ब्लेंडर में ऐड करके, अच्छा तो ये पेस्ट ऐड कर दिया। अब इसे क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि Chicken में जो पेस्ट है टमाटर का, इसका फ्लेवर अच्छे से ऐड हो जाए। और इस टाइम पे अब हमने क्या करना है, नमक का इस्तेमाल करना है। तो नमक की क्वांटिटी जो है वो आप अपने हिसाब से मेंटेन कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा नमक पसंद है आप ज़्यादा यूज़ कर लें। तो मैंने यहाँ पे हाफ़ टेबल स्पून नमक जो है वो इस्तेमाल किया है। अच्छा जी, अब इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसकी क्या करेंगे, भुनाई करेंगे। आपने इसकी भुनाई हाई फ्लेम पे करनी है, ठीक है, मीडियम टू हाई फ्लेम पे भुनाई करनी है तकरीबन दस मिनट के लिए कि टमाटर का पानी जो है ये सारा ड्राई हो जाए। अच्छा, इस टाइम पे इसमें नेक्स्ट जो है वो ग्रीन चिली का इस्तेमाल करेंगे।
ताकि Chicken में चिली का फ्लेवर जो है वो भी ऐड हो जाए। तो यहाँ पे मैंने ग्रीन चिली का इस्तेमाल किया है और इसी का ही यूज़ होगा इस टाइम पे। तो फ़िलहाल हमने इसमें रेड चिली पाउडर इस्तेमाल नहीं किया और वो यूज़ भी नहीं होगा, तो इसीलिए जस्ट ग्रीन चिली का इस्तेमाल होगा और ब्लैक पेपर का इस्तेमाल होगा। तो फ़िलहाल ग्रीन चिली की यूज़ की है। अब इसे क्या करेंगे, तकरीबन 10 मिनट के लिए कुक करेंगे। आपने मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही इसकी भुनाई करनी है, लो फ्लेम पे नहीं करनी, नहीं तो Chicken जो है वो बहुत ज़्यादा टेंडर हो जाएगा। तो मीडियम फ्लेम पे ही, हाई टू मीडियम फ्लेम पे ही इसकी क्या करनी है, भुनाई करनी है। तो आप ये चेक कर सकते हैं किस कदर ज़बरदस्त सा Chicken जो है वो तैयार हो रहा है। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, इंटरेस्टिंग रेसिपी है और आप इसे आसानी से बना सकते हैं और अपनी फैमिली के साथ जो है वो इंजॉय कर सकते हैं। तो ये Chicken की भुनाई कर लें और उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं क्या करना है। अच्छा, आप टमाटर जो है आप उनका अगर पेस्ट इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो आप उनको एज़ इट इज़ भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उससे ही होता है कि टमाटर टमाटर जो है उनको टेंडर होने में ज़रा टाइम लगता है। तो इसीलिए मैंने क्या किया है, पेस्ट का इस्तेमाल किया है। ये ज़्यादा बेस्ट रहता है कि आप टमाटर का पेस्ट इस्तेमाल करें ताकि वो जल्दी से कुक हो जाए। जी, तो तकरीबन 10 मिनट भुनाई की है। अब Chicken की ये लुक है, आप ये चेक कर सकते हैं। आपने मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही भुनाई करनी है Chicken की। अब इस टाइम पे इसमें क्या ऐड करेंगे, दही ऐड करेंगे। दही का इस्तेमाल लाजमी करें। कोई भी gravy की रेसिपी हो, Chicken की gravy जिसमें हो और कढ़ाई की रेसिपी हो, तो उसमें दही का इस्तेमाल लाजमी होता है, क्योंकि दही जो है वो बहुत ज़बरदस्त फ्लेवर देता है। अच्छा जी, अब इसमें दही ऐड कर दिए। इसके बाद नेक्स्ट जो है इसमें हम ऐड करेंगे, क्रीम ऐड करेंगे। तो ये मैं ऐड कर रही हूँ क्रीम। आप जो है वो पैक की क्रीम जो है उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके अलावा अगर आपके पास फ्रेश क्रीम अवेलेबल है आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो ये क्रीम ऐड कर दी है, दही और क्रीम को ऐड किया है और अब इसे क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये आप चेक कर सकते हैं, बहुत ही क्रीमी सी लुक जो है वो क्रिएट हो गई है। ये आप देख सकते हैं। इसे क्या करेंगे, हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब भी आपने क्या करना है, फ्लेम लो नहीं करना, आपने मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही इसकी मज़ीद पाँच मिनट के लिए भुनाई करनी है ताकि दही का जो पानी है वो क्या हो जाए, ड्राई हो जाए। तो तकरीबन पाँच मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसकी भुनाई करते हैं। तो उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं क्या करना है। तो ये आप चेक कर सकते हैं क्या लुक है। अच्छा, दही को जब भी आप ऐड करें तो उसे अच्छे से फेंट लें और उसके बाद ऐड करें। अच्छा जी, यहाँ पे मैंने ये ऐड की है हल्दी पाउडर ताकि एक ज़बरदस्त सा कलर आ जाए। तो ये हल्दी पाउडर ऐड किया है। इसके बाद इसे क्या कर लिया है, मिक्स कर लिया है। तो किनारे जो हैं उनसे भी अच्छे से साथ साथ क्लीन कर लें उन्हें ताकि जो है हमारी कढ़ाई वो जले ना। तो ये आप देख सकते हैं बहुत ज़बरदस्त सी लुक जो है वो क्रिएट हो गई है। हाँ जी जी, तो तकरीबन पाँच मिनट क्या की है, इसकी भुनाई की है मीडियम टू हाई फ्लेम पे। तो ये अब आप चेक कर सकते हैं Chicken की ये लुक है। अच्छा जी, अब इस टाइम पे क्या करेंगे, मैं इसे कवर कर दूंगी और तकरीबन 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसे कुक करेंगे। जी तो 10 मिनट हो चुके हैं इसे कुक करते हुए लो फ्लेम पे। अब आप ये चेक कर सकते हैं Chicken की ये लुक है और बहुत ही ज़बरदस्त सी जो है वो ग्रेवी तैयार है। अगर आप इस, इस इतनी ग्रेवी चाहते हैं तो इसी को ही यूज़ कर लें। अगर आप मज़ीद ड्राई करना चाहते हैं तो मज़ीद 2 से 3 मिनट हाई फ्लेम पे इसे कुक कर दें। तो ये आप देख सकते हैं बहुत ज़बरदस्त सा Chicken जो है ये तैयार है। अच्छा जी जी तो अब इसमें नेक्स्ट जो है वो ब्लैक पेपर का इस्तेमाल करेंगे। आप ब्लैक पेपर की क्वांटिटी जो है उससे आप अपने अकॉर्डिंग मेंटेन कर सकते हैं। अब ग्रीन चिली पे बेसिकली ये डिपेंड करता है कि ग्रीन चिली की क्वांटिटी कितनी ऐड की है। तो ग्रीन चिली और ब्लैक पेपर की क्वांटिटी आपको स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रही है, आप इसके अकॉर्डिंग जो है वो मेंटेन कर सकते हैं। लेकिन ब्लैक पेपर ऐड करने से पहले चेक कर लें, अगर आपको ग्रीन चिली का फ्लेवर ही इनफ फील होता है तो फिर ब्लैक पेपर की क्वांटिटी जो है वो कम ऐड करें। अच्छा जी, अब इसे क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मज़ीद 1 से 2 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे ही कुक करेंगे। तो ये आप चेक कर सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त सी ग्रेवी जो है वो तैयार है। Chicken Afghani जो है बिल्कुल रेडी है, फाइनल स्टेज पे है ये। और अब जी इसमें हम ऐड करेंगे ग्रीन चिली और धनिया, ठीक है। तो ये बिल्कुल लास्ट पे ही ऐड करें। अब इस टाइम पे जो ग्रीन चिली को ऐड करना है ना, ये लास्ट पे ऐड करना है, ठीक है, क्योंकि हमें इसका ग्रीन कलर चाहिए। तो धनिया भी बिल्कुल लास्ट पे ऐड किया और इसी तरह ग्रीन चिली जो है इसको भी बिल्कुल लास्ट पे ऐड किया ताकि इनका कलर चेंज ना हो और ग्रीन लुक जो है वो बहुत ज़बरदस्त सी आ जाए। अच्छा जी, अब इसे क्या करेंगे, बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये आप चेक कर सकते हैं मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ जी। तो आप क्या करेंगे, इसे नॉर्मली कवर कर देंगे, फ्लेम ऑफ कर देंगे और 5 मिनट के लिए ऐसे ही रहने देंगे, ठीक है। उसके बाद डिश आउट कर लेंगे जी। तो Chicken Afghani जो है उसे मैंने डिश आउट कर लिया है। अब आप इसकी लुक जो है वो चेक कर सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त बना है। लास्ट पे आपने पता है क्या करना है, बिल्कुल लास्ट पे जब आप ग्रीन चिली और धनिया ऐड कर दें तो उसके बाद आपने फ्लेम ऑफ करके इसे कवर कर देना है ताकि ऑयल जो है वो अच्छे से टॉप पे आ जाए। तो ये आप चेक कर सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो उसको लाइक कर दें, शेयर कर दें, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। मिलती हूँ अपनी एक नई रेसिपी के साथ, एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।